नमस्कार, मेरा नाम प्रतीक है और मैं Google AdMob में अकाउंट मैनेजर हूँ। आज मैं आपको Android प्रोजेक्ट में Google मोबाइल विज्ञापन SDK को इंटीग्रेट करने के तरीके दिखाना चाहता हूँ। ये तरीके दिखाने से पहले मैं आपको AdMob इस्तेमाल करने के कुछ फ़ायदे बताना चाहता हूँ। तो चलिए इन फ़ायदों पर नज़र डाल लेते हैं। AdMob अपनी एप्लीकेशन से पैसे कमाने का शायद सबसे आसान तरीका है। हम चार तरह के विज्ञापन फॉर्मेट के लिए सहायता देते हैं। ये चार फॉर्मेट हैं बैनर्स, इंटरस्टिशियल्स, नेटिव और रिवॉर्डेड। हम मीडिएशन, जो कि अलग अलग नेटवर्क से विज्ञापन दिखाना है, की सुविधा भी देते हैं, जिसकी मदद से आप कई विज्ञापन नेटवर्क से विज्ञापन दिखाकर अपना रेवेन्यू बढ़ा सकते हैं। हमारे पास चार रिच विज्ञापन फॉर्मेट हैं। इंटरस्टिशियल्स अपने यूजर्स को फुल स्क्रीन पर विज्ञापन दिखाने का बहुत बढ़िया तरीका है। बैनर विज्ञापन से शुरुआत करना काफ़ी आसान है। ये फॉर्मेट काफ़ी आसान और फ्लेक्सिबल फॉर्मेट है, जो कि ऐप की यूआई में कहीं पे भी यूज़ किया जा सकता है। रिवॉर्डेड एड्स का एपीआई आसान है। इसमें आपके यूज़र्स को आपका कोई विज्ञापन देखने पर इनाम मिलता है। और आखिरी में नेटिव विज्ञापन की मदद से आप मन चाहे तरीके से अपने विज्ञापन की दिखावट बदल सकते हैं। इससे ये आपकी एप्लीकेशन में आसानी से फिट हो जाता है। विज्ञापन से कमाई शुरू होने से पहले SDK जोड़ना ज़रूरी है। तीन आसान कदम अपनाकर SDK को अपने Android प्रोजेक्ट से इंटीग्रेट किया जा सकता है। सबसे पहले हम आपकी build.gradle file में डिपेंडेंसी, जो कि एक तरह की कॉन्फ़िगरेशन, जोड़ेंगे। दूसरा, हमें आपकी Android मैनिफेस्ट फाइल में मेटाडेटा टैग जोड़कर AdMob एप्लीकेशन आईडी जोड़ना होगा। और तीसरे चरण में हमें आपकी एप्लीकेशन में SDK शुरू करना होगा। आइए एक डेमो देखते हैं। मेरे पास एक साधारण Android ऐप्लिकेशन है और मैं एप्लीकेशन की अपनी build.gradle file में हूँ। सबसे पहले हम डेवलपर डॉक्यूमेंटेशन देखेंगे और import the mobile ads SDK guide में मैं नीचे example app level build.gradle पर स्क्रॉल करके डिपेंडेंसी को कॉपी करूंगा। और इंटीग्रेशन के लिए सबसे नए वर्जन का होना काफ़ी अहम है, जिसे हमने यहाँ शामिल किया है। अब हम वापस जाकर इसे अपनी डिपेंडेंसीज और सिंक ग्रेडल में डालेंगे। उसके बाद हम अपने मैनिफेस्ट पर जाएंगे और यहाँ हम अपनी ज़रूरत के मुताबिक मेटाडेटा टैग डालेंगे। एक बार फिर अपडेट योर Android मैनिफेस्ट में डेवलपर डॉक्यूमेंटेशन देखने के लिए हम इस मेटाडेटा टेक्स्ट को यहाँ कॉपी करेंगे और हम इसे एप्लीकेशन टैग के बीच डालेंगे। और आप देखेंगे कि आपको अपना AdMob एप्लीकेशन आईडी भरना होगा, जो आपको अपने AdMob अकाउंट में मिलेगा।
आखिर में हमें SDK इनिशियलाइज करना होगा। यहाँ हमारे एक्टिविटी की शुरुआत onCreate dot function में हम बस mobile ads dot initialize type करेंगे और हम कॉन्टेक्स्ट पास करेंगे और उसके बाद कंप्लीशन लिसनर मिलेगा। अगर आप मीडिएशन इस्तेमाल कर रहे हैं तो विज्ञापन लोड करने से पहले आपको उन कॉल बैक्स का इंतज़ार करना होगा। अगर आप मीडिएशन का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो लिसनर के लिए नील को पास करना या खाली रखना सही होगा। अगला कदम है एक विज्ञापन लोड करना, और ये इस पर निर्भर करता है कि आप कौन सा विज्ञापन फॉर्मेट दिखाना चाहते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपकी सुविधा के लिए कई रिसोर्सेज के साथ लिंक दिए गए हैं। हमारे पास हर फॉर्मेट के लिए डेवलपर गाइड है, साथ ही एक डेवलपर फोरम भी है जहां पर आप तकनीक से जुड़े सवाल पूछ सकते हैं। और आखिरी में गिटहब सैंपल भी है जो कि हर फॉर्मेट के लिए स्टैंडर्ड इम्प्लीमेंटेशन इंक्लूड करते हैं। और आज के लिए बस इतना ही। तो आज हमने देखा कि अपनी एप्लीकेशन में Google Mobile Ads SDK को इस्तेमाल करके विज्ञापन दिखाकर पैसे कमाना कितना आसान है। अगर आपको कोई समस्या आती है तो हमारे पास उसे हल करने के भी तरीके हैं। ज़्यादा तकनीकी सामग्री पाने के लिए कमेंट करना और AdMob चैनल पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।